एवरीवन, स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल Shivani Study Hub में। आज की इस वीडियो में हम लोग 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ देखेंगे, वन लाइनर क्वेश्चंस देखेंगे corporateaccounting के, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऑलरेडी मैंने कंप्लीट थ्योरी सेशन अपलोड किया है पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए, उस वीडियो को आप ज़रूर देख कर जाना एग्जाम में। और इसके पहले मैंने दो पार्ट में एमसीक्यू अपलोड किया, उसको भी आप देख लेना। इसके बावजूद भी आपको अगर एमसीक्यू की ज़रूरत है तो आप कोर्स को इनरोल हो सकते हैं, वहाँ से आपको फिफ्टी में से फिफ्टी क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेंगे। अभी भी आपके पास टाइम है तो आप उसे परचेस कर सकते हैं, इंडिविजुअल कोर्स भी ले सकते हैं सब्जेक्ट का, या आपको कंबाइन भी ले सकते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि कंपनी अधिनियम 2023 कब लागू हुआ। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और एग्जाम में आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही कि when did the Companies Act 2013 came into force. तो कब लाया गया? तो एक अप्रैल 2024 को लाया गया। याद रखना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेकेंड क्वेश्चन है authorised capital is referred to, अधिकृत पूंजी। और काफ़ी बच्चों की डिमांड थी कि मैम हिंदी में लाइए, हिंदी में लाइए, तो ये सेशन जो है हिंदी इंग्लिश दोनों के लिए है। ठीक है, तो ऑथराइज्ड कैपिटल रिफर्ड, बिल्कुल देखिए जितना भी टाइम मिलता है हम उतनी वीडियोस आप तक पहुंचा देते हैं जितना पॉसिबल हो। जैसे कंप्लीट थ्योरी सेशन वन और सेकेंड पार्ट का, तो जितना भी टाइम होता है बेटा हम आपको वीडियो जो भी है वीडियो और एमसीक्यू प्रोवाइड कर देते हैं। ठीक है, ताकि बच्चों को कोई प्रॉब्लम ना हो। इसके बावजूद भी मैं कोर्स भी लॉन्च की हूँ, उसको भी आप ले सकते हैं। ठीक है, क्योंकि कुछ मेरी भी कुछ काम है, हम भी कुछ पढ़ते हैं और ये सारी चीज़ें हैं, तो मेरा भी जॉब वगैरह है, तो इस वजह से पॉसिबल नहीं होता है कि बहुत सारी वीडियो लाइव सेशन ले सकूँ। ठीक है, तो I hope you आप समझेंगे। और प्लीज़ अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर किया करिए। ठीक है, अपने आपके जितने भी दोस्त हैं, एटलीस्ट अगर हम जहाँ मेहनत कर रहे हैं तो अगर उस चीज़ का आउटपुट ना मिले तो फिर। चलिए, ऑथराइज कैपिटल किससे रेफर करता है? तो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन से रेफर करता है, पार्षद सीमा नियम से। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, शेयर होल्डर क्या होते हैं, अंशधारी होते हैं क्या? ये क्या होते हैं? कंपनी के स्वामी होते हैं, owners of the company. Question number four है, कंपनी अधिनियम की अगर हम बात करें, जो डिफिनेशन कंपनी, पब्लिक कंपनी में दी, दी गई है, the definition of the public company has been given in the Companies Act. तो कंपनीज एक्ट में पब्लिक कंपनी की जो डिफिनेशन दी गई है किस सेक्शन में दी गई है? सेक्शन टू सब सेक्शन सिक्सटी नाइन में, याद रखना ये। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, what is the maximum discount rate on equity shares. Maximum कितना डिस्काउंट रेट होता है इक्विटी शेयर्स पे? तो दस परसेंट का होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं, कंपनी is formed by, एक कंपनी किसके द्वारा बनाया जाता है? तो कंपनी जो है आपने डिफिनेशन पढ़ी होगी, कंपनी एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, आर्टिफिशियल पर्सन होता है जो एक लॉ के द्वारा क्रिएट किया जाता है। ठीक है, तो that is common law के द्वारा इसको क्रिएट किया जाता है।
ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है maximum interest on unpaid capital. नहीं तो हम आपकी बहुत सारी लाइव सेशन भी लेते, लाइव क्लास भी, ठीक है। Maximum interest on unpaid capital तो कितना होता है? दस परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट है share capital is included. Share capital में क्या शामिल होते हैं? तो इसमें आपके इक्विटी शेयर्स और प्रेफरेंस शेयर्स वो क्या होते हैं, दोनों इंक्लूड होते हैं। तो समतांश और उसको पूर्वाधिकार अंश हिंदी में बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है there is a rate of interest on advance call, मतलब अग्रिम याचना पे, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं एडवांस कॉल, उस पर कितना ब्याज होता है? तो बारह परसेंट का ब्याज होता है। क्वेश्चन नंबर टेन है advance call is shown in the balance sheet. Advance call को हम बैलेंस शीट में कहाँ दिखाते हैं? तो करंट लाइबिलिटीज में दिखाते हैं, चालू दायित्व इसमें दिखाते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है exemption of a given on redemption of forfeited share is done, मतलब जो भी हरण किए गए अंशों को हम पुनः अगर निर्गमन किया जाता है तो किसको हम डेबिट करते हैं? तो अंश अप, अपहरण खाता में, ठीक। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है if the forfeiture of shares done, मतलब अंशों का अगर हरण कर लिया जाता है, क्यों होता है? क्योंकि याचित राशि नहीं मिलने पे क्या हो, शेयर्स क्या है, फॉरफीट कर दिए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कंपनी, डिफिनेशन ऑफ कंपनी की बात किसमें की गई है? तो कंपनी अधिनियम दो हज़ार तेरह में की गई है, धारा दो बीस में की गई है, सेक्शन याद रखना सेक्शन टू सब सेक्शन ट्वेंटी में की गई है, और कंपनी अधिनियम कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह में। क्वेश्चन नंबर चौदह है shares can be allotted, shares को हम आवंटन किया जा सकता है यदि वो अगर जितना न्यूनतम मतलब उतना अंशदान अगर उसे प्राप्त कर लिया गया हो तब तभी हम उसको अलॉट करेंगे। शेयर एप्लीकेशन अकाउंट क्या है? पर्सनल अकाउंट है, ठीक है, याद रखना व्यक्तिगत खाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है if the shares are forfeited then the amount demanded on them would be paid by. Shares forfeited और जो अमाउंट जो है उसको हम किस पे करेंगे, तो किसको डेबिट करेंगे, तो उसको अंश पूंजी खाता में डेबिट करेंगे, ठीक है। सेवनटीन है शेयर आर फॉरफीटेड, तो शेयर को फॉरफीट किया जाता है उसके याचित राशि नहीं मिलने पर किया जाता है, ठीक है, जितना वो नहीं मिला है। क्वेश्चन नंबर एटीन है after the reissue of the forfeited share the balance is non sharing account is transferred. Reissue of forfeited shares की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो बैलेंस नॉन शेयरिंग अकाउंट को ट्रांसफर किया जाता है कैपिटल अकाउंट में, कैपिटल रिजर्व अकाउंट में। तो ये याद रखना, हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है meaning of share capital. Share capital का मतलब यहाँ पर क्या होता है? That is प्रार्थित पूंजी से। बीस नंबर क्वेश्चन है right share holder are those which are offered, तो विद्यमान अंशधारी को। इक्कीस है पेड कॉल शोन किया जाता है balance sheet of the company, तो जो भी मांगी गई अंश पूंजी से घटाकर हम उसको दिखाते हैं बैलेंस शीट में। बाईस है कि प्रोपोर्शनेट अलॉटमेंट ऑफ शेयर्स का मतलब क्या होता है?
तो सभी आवेदकों को आवंटित अंशों के अनुपात में अंशों का आवंटन। शेयर आर इशू, तो इशू किए जाते हैं इसको एट पार एट प्रीमियम पे। 24 है under which section can issue share at a premium, तो सेक्शन 52। शेयर एप्लीकेशन अकाउंट क्या है, तो ये पर्सनल अकाउंट। ये टोटल 25 MCQ हैं आपके। इसके पहले मैंने बहुत सारी वीडियोस अपलोड किए हैं, उसको देख लेना है।